क्लास एट हिस्ट्री चैप्टर नमबर सेवन देशी जनता को सब भी बनाना, राष्टर को शिक्षित करना पहले के अध्यायों में आप देख चुके हैं कि बिटिश शासन के कारण यहां के राजाओं और नवाबों, किसानों और आदिवासियों पर किस किस तरह के प्रभाव पड़े थे इस अध्याय में हम यह समझने का प्रियास करेंगे कि इन चीजों से विद्यार्थियों के जीवन पर क्या असर पड़ा विद्यार्थियों के जीवन को समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि भारत में अंग्रेज केवल भूश्यत्र पर विजय और आय पर नियंतरण ही नहीं चाहते थे उन्हें लगता था कि उनका एक सांस्कृतिक मिशन भी है वे मानते थे कि उन्हें देशी समाज को सब भी बनाना है और उनके रिति रिवाजों और मुल्य मानिताओं को बदलना है इसके लिए कौन से बदलाव लाए जाने थे भारतियों को शिक्षित, सब्य और अंग्रेजों की सोच के मताबिक अच्छी परजाब बनाने के लिए कौन से कदम उठाये जाने थे अंग्रेजों के पास भी इन सवालों के कोई नए बनाये, कोई बने बनाये जवाब नहीं थे इन सवालों पर कई दशक तक बहश चलती रही अंग्रेज शिक्षा को किस तरह देखते थे आए सबसे पहले इस बात पर धियान दें कि शिक्षा के छेतर में अंग्रेज क्या सोच रहे थे और शिक्षा के जो विचार हमें आज सहज सामाने दिखाई देते हैं वे पिछले 200 सालों में किस तरह विक्सित हुए इस पड़ताल के दोरान हम इस बात पर भी विचार करेंगे कि भारतियों ने बिर्टिश विचारों पर कैसी प्रतिक्रिया दी और इस बारे में अंग्रेजों के विचार किस तरह विक्सित हुए कि भारतियों को कैसे पढ़ाया जाए सन 1783 में विलियम जोन्स नाम के एक सज्जन कलकत्ता आये उन्हें इस्ट इंडिया कंपनी द्वारा अस्थापित किये गए सुप्रीम कोर्ट में जूनियर जज के पदपर तैनात किया गया था कानून का माहिर होने के साथ साथ जोन्स एक भाशाविद भी थे उन्हें आक्सफोर्ड में ग्रीक और लेटिन का अध्यन किया था वे फ्रेंच और अंग्रेजी जानते थे और अपने एक दोस्त से अर्बी सीखने के अलावा फार्सी भी सीख चुके थे कलकत्ता में आने के बाद वे रोजाना घंटो संस्कृत विद्वानों के साथ बैठ कर उनसे संस्कृत की बारिकियां उसकी व्याकरण और संस्कृत कावियों का अध्यन करने लगे थे कुछी सवय में उन्होंने कानून, दर्शन, धर्म, राजनीती, नैतिक्ता, अंक गनीत, चिकित्सा, विज्ञान और अन्य विज्ञानों की प्राचीन भारतिये पुस्तकों का अध्यन सुरू कर दिया जोन्स ने पाया कि उस समय कलकत्ता में तैनात बहुत सारे अंग्रेज अफसर भी उनके जैसे दिल्चस्पियां रखते थे हैंरी टॉमस कॉलब्रुक और नैथे नियल हॉल हेड भी भारतिये भाषाएं सीख कर संस्कृत वा फार्सी रचनाओं का अंग्रेजी मनुवाद कर रहे थे और प्राचीन भारतिये विरासत को समझने के प्रियास में लगे हुए थे इन लोगों के साथ मिलकर जोन्स ने एशियाटिक ससाइटी और बंगाल का गटन किया और एशियाटिक रिसर्च नामक सोध पत्रिका का प्रिकार्शन सुरू किया जोन्स और कॉलब्रुक भारत के प्रती एक खास तरह कर अवईया रखते थे वे भारत और पेश्चिम दोनों की प्राचीन संस्कृतियों के प्रती गहरा आदर भाव रखते थे उनका मानना था कि भारती सभिता प्राचीन काल में अपने वैभों के शिखर पर थी परंतु बाद में उसका पतन होता चला गया उनकी राय में भारत को समझने के लिए प्राचीन काल में लिखे गए यहां के पवित्र और कानूनी ग्रंतों को खोजना वो समझना बहुत जरूरी था उनका मानना था कि हिंदूओं और मुसल्मानों के असली विचारों वा कानूनों को इन ही रचनाओं के जरिये समझा जा सकता है और इन रचनाओं के पुना अध्यन से ही भारत के भावे वेकास का आधार पैदा हो सकता है इस तरह जोन्स और कोल भुक दोनों ही प्राचीन ग्रंतों को ढूंडने उनकी व्याख्या करने अनुवाद करने और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अपने नतीजे पहुँचाने में जुट गए उन्हें विश्वास था कि यह परियोजना ना किवल अंग्रेजों को भारतिय संस्कृति से सीखने में मदद देगी बलकि भारतियों को भी अपनी विरासत को दोबारा अपनाने और अतीत के लुक्त वैभव को समझने में मदद देगी इस प्रक्रिया में अंग्रेज भारतिय संस्कृति के अभिवावक और मालिक दोनों की भुमेकाई निभा रहे थे इन प्रयासों और विचारों से प्रभावित होकर कंपनी के बहुत सरे अधिकारियों ने ददील दी इन अधिकारियों का ये भी मानना था कि हिंदूओं और मुसलमानों को वही पढ़ाया जाना चाहिए जिससे वे पहले ही परेचित हैं और जिससे वे आदर और महतु देते हैं उन्हें अंजाने विशेयों के शिक्षा न दी जाए इन अपसरों की राय में केवल तभी अंग्रेज देशी जनता का दिल जीत सकते हैं केवल तभी अजनभी शासक अपनी परजा से आदर की उमीद कर सकते हैं। इस बात को ध्यान में रखते हुए 1781 में अर्भी, फार्सी, इस्लामिक कानून के अध्यन को बढ़ावा देने के लिए कलकत्ता में एक मदर्सा खोला गया। 1791 में बनारस में हिंदू कॉलेज के स्थापना की गई ताकि वहां प्राचीन संस्कृत ग्रंतों के शिक्षा दी जा सके और देश का सासन चलाने में मदद मिले। परंतों कमपनी के सभी अफसर इन विचारों से सहमत नहीं थे, इन में से बहुत सारे प्राच्चिवादियों के कटू आलोचक भी थे। भाशा विद एक ऐसा व्यक्ति जो कई भाशाओं का जानकार और विद्यार्थी होता है। मदर्सा, सीखने के अस्थान को अर्बी भाशा में मदर्सा कहा जाता है या किसी भी तरह का स्कूल या कॉलेज या कोई और संस्थान हो सकता है। पूरब की जगन्य गलतियां। उनिस्मी सदिक के सुरुवात से ही बहुत सारे अंग्रेज अफसर शिक्षा के प्राच्यवादी द्रिष्टी कोन की अलोचना करने लगे थे। उनका कहना था कि पूरबी समाजों का ज्यान त्रूटियों से भरा हुआ और अवय ज्यानिक है। उनके मुताबिक पूरबी साहित अगंभीर और सतही था। इसी लिए उन्होंने दलील दी कि अंग्रेजों को अरबी और संस्कृत भाश्रा वा साहित के अध्यन को बढ़ावा देने पर इतना खर्च नहीं करना चाहिए। पुराच्यवादियों पर हमला करने वालों में जेम्स मिल प्रमुक थे। उनका विश्वास था कि अंग्रेजों को देशी जनता को खुश करने और उसका दिल जीतने के लिए जनता के इच्छा के हिसाब से या उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते वे शिक्षा नहीं द पढ़ाए जाना चाहिए कि पश्चिम ने किस तरह की वैज्ञानिक और तक्निकी सफलताएं हासिल कर ली हैं। इंग्लेंड की प्रगती के समकक्ष नहीं थी। मैकाले का कहना था कि एक अच्छे उरोपिय पुस्तकाले का केवल एक खाना ही भारत और अरब के समुचे देशी साहित्ति के बराबर है। उनका मानना था कि अंग्रेजी के ग्यान से भारतियों को दुनिया की स्रिष्टम सहित्ति कृतियों को गढ़ने का मौका मिलेगा। यहां के लोग पश्वी विज्ञान और दर्शन के शित्र में हुए विकास से अवगत हो पाएंगे। इस प्रकार उनका कहना था कि अंग्रेजी पढ़ाना लोगों को सब भी बनाने उनकी रूचियों, मुल्यों और संस्कृति को बदलने का रास्ता हो सकता है। मैकॉले के मिंट्स विवरन के अधार पर अठार सो पैतिस का अंग्रेजों का शिक्षा अधनियम पारित किया गया। ये फैसला भी लिया गया कि अंग्रेजी को उचिशिक्षा का माध्यम बनाये जाए और कलकत्ता मदर्से तथा बनारस संस्कृत कॉलेज जैसे प्राचवादी संस्थानों को प्रोच्थान न दिया जाए। इन संस्थानों को अपने आप शरन का शिकार होते जा रहे अंधकार के मंदिरों की संग्या दी गई। अब अस्कूलों के लिए भी अंग्रेजी पाठिपुस्त के छपने लगी। चित्रतीन वारिन हैंस्टिंग्स का समारक रिचर्ड वेस्ट माकोट अठारो सो तीस अब कलकत्ता इस्थित विक्टोरिया मेमोरियल में। इस तस्वीर से पता चलता है कि भारत में ब्रिटिश सत्ता के बारे में प्राच्चवादी किस तरह सोचते थे। यहां आप देख सकते हैं कि सबसे ओपर हैंस्टिंग्स की भवि प्रतिमा है जो प्राच्चवादियों के भारी समर्थक थे। इसके एक तरफ पंडित और दुसरी तरफ नीचे बैठा हुआ मुंसी दिखाई दे रहा है। हैंस्टिंग्स तथा अन्य प्राच्चवादी भारतिय विद्वानों से विभिन भारतिय भाषाएं सीखनाव चाहते थे जिने वह कई बार के वाल बोलियां समझते और वर्नाकुलर का नाम देते थे। अस्थाणी रिति-रिवाजों और कानूनों के बारे में जानना चाहते थे और प्राचीन गरंथों के अनुवाद और व्याक्या में मदद चाहते थे। हेंस्टिंग्स ने पहल करके कलकत्ता मदर्से के स्थापना की और उनका विश्वास था कि यहां के प्राचिन रिती रिवाज और यहां की ज्ञान संपदा ही भारत में ब्रिटिश शासन के आधार होने चाहिए। प्राचिवादी एशिया की भाषा और संस्कृति का गहन ग्यान रखने वाले लोग। मुन्ची ऐसा व्यक्ति जो फार्सी पढ़ना लिखना और पढ़ना जानता हो। वर्नाकुलर यह शग्द आम तोर पर मानक भाषा से अलग किसी अस्थानिय भाषा या बोली के लिए इस इस्थानिय भाषाओं और समराज जवादी शास्कों की भाषा अंग्रेजी के बीच फर्क को चिन्हित करने के लिए इस शब्द का इस्तेमाल करते थे। चित्रचार, थौमस, बविंग्टन, मैकॉले और उनका अध्यन कक्ष। स्रोत एक ग्यानियों की भाषा अंग्रेजी पढ़ाने की जरुवत पर जोर देते हुए मैकॉले ने यह कहा था। सभी पक्ष इस बात पर सहमत दिखाई देते हैं कि भारत के देशी लोगों द्वारा आम तोर पर बोली जाने वाली बोलियों में न तो सहितिक जानकारियां होती है और नहीं वैग्यानिक। इसके लाबा ये बोलियां इतनी दरिद्र और रुखी है कि अगर किसी और स्रोथ से उनको समरिद न बनाये जाए तो किसी ही मुल्यवान कृती का उनमें अनुबाद भी नहीं किया सकता। थॉमस वेविंग्टन मैकॉले भारतिय शिक्षा के विशे में दो फरवरी 1835 के मिंट्स। विवसाई के लिए शिक्षा 1854 में इस्ट इंडिया कंपनी के लंदन इस्थित कोर्ट आफ डिरेक्टर्स ने भारतिय गवर्नर जनरल को शिक्षा के विशे में एक नोट भेजा कंपनी के नियंतरक मंडल के अध्यक्ष चार्ल्स वोड के नाम से जारी किए गए इस संदेश को वुड का निती पत्र वुड्स डिस्पैच्ष के नाम से जाना जाता है इस दस्तावेज में भारत में लागु की जाने वाली शिक्षा निती की रूप रेखा अस्पष्ट करते हुए एक बार फिर दोहराया गया है कि प्राच्चिवादी ग्यान के अस्थान पर यूरोपिय शिक्षा को अपनाने से कितने ब्यवहारिक लाव प्राप्त होंगे इस दस्तावेज में यूरोपिय शिक्षा का एक ब्यवहारिक लाव आर्थिक शत्र में बताया गया था उसके मताबिक यूरोपिय शिक्षा के माध्यम से भारतियों को ब्यापार और वानी जी के विस्तार से होने वाले लावों को समझने और देश के संसाधनों के विकास का महत्तु समझने मदद मिलेगी यदि उन्हें उरोपिय जीवन शैली से अवगत कराये गया तो उनकी रूचियों और अकांगशाओं में भी बदलावाएगा और बिर्टिश वस्तुओं की मांग फैदा होगी क्योंकि तब यहां के लोग यूरोप में बनी चीजों को अपनाना और खरीदना सुरू कर देंगे वुड के निती पत्र में यह तर्क भी दिया गया था कि यूरोपिय शिक्षा से भारतियों के नैतिक चरित्र का उत्थान होगा इस से वे जदा सत्यवादी और इमानदार बन जाएंगे और फल सुरूप कंपनी के पास भरोसे मंद करमचारियों की कमी नहीं रहेगी दस्तावेज के मताबिक पूरब का साही तिन्ह के वल भयानक तुरूटियों से भरा पड़ा था बलकि यह लोगों में न तो काम के प्रती दाइत और समर्पन का भाव पैदा कर सकता है और नहीं शासन के लिए अवश्यक निपूंता पैदा कर सकता है 1854 के निती पत्र के बाद अंग्रेजों ने कई अहम कदम उठाए सरकारी शिक्षा विभागों का गठन किया गया ताकि शिक्षा सम्मंधी सभी मामलों पर सरकार का नियंतर्ण अस्थापित किया जा सके विश्वेद्याले शिक्षा की विवस्था व्यक्सित करने के लिए भी कदम उठाए गए 1857 में जब मेरट और दिल्ली में सिपाही विद्रोह कर रहे थे उसी समय कलकत्ता, मदरास और मंबई विश्वेद्यालियों की अस्थापना की जा रहे थी श्कूरी शिक्षा प्रनाली में परिवर्तन के प्रियास भी किये गए स्रोत दो यूरोपिय ग्यान के पक्ष में एक तर्क 1854 के वुड के निती पत्र में प्राच्षिवादी ग्यान का विरोध करने वालों की निरनायक विजय का संकेत था इसमें कहा गया था हमें जोड देकर यह बात कहनी चाहिए कि भारत में हम जिस शिक्षा का प्रचार करना चाहते हैं उस शिक्षा का लख यूरोप की स्रेश्टर कलाओं सेवाओं दर्शन और साहित्य यानि यूरोपिय ग्यान का प्रसार करना है गति विधी कलपना कीजिए कि आप 1850 के दर्शक में जी रहे हैं आपने वुड के निती पत्र वुड्स डिस्पैच के बारे में सुना है इसके बारे में अपनी प्रतिक्रियाएं लिखिए नैतिक शिक्षा की मांग उनिस्वी सदी में भारत में सक्रिय इसाई प्रचारकों ने विभारिक शिक्षा के पक्ष में दिये जा रहे तर्कों का घोर विरोध किया प्रचारकों का मानना था कि शिक्षा का उदेश लोगों के नैतिक चरित में सुधार लाना होता है और नेतिक्ता उत्थान केवल इसाई शिक्षा के जर्य ही संभव है 1813 तक इस्ट इंडिया कमपनी भारत में परचारक गतिविधियों के विरुद थी कमपनी को भैथा कि परचारकों की गतिविधियों की वज़़ से अस्थानिय जन्ता के बीच असंतोस पैदा होगा और लोग भारत में अंग्रेजों की उपस्तिती को शक्की निजर से देखने लगेंगे ब्रिटीश नियंतरन वाले भूशित्रों में अपनी संस्थाएं न खोल पाने की वज़़ से प्रचारकों ने अंततह से रामपूर में अपना मिशन खोला या इलाका डेनिश इस्ट इंडिया कंपनी के नियंतरन में आता था वर्ष 1800 में एक शापा खाना लगाये गया और 1818 में एक कॉलेज खोला गया उनिस्वी सदी के दोरान पूरे भारत में परचारक स्कूल खोले गए परंतू 1857 के बाद भारत की बिटिश सरकार परचारक शक्षा को प्रतेक्ष सहायता देने में आनाकानी करने लगी थी सरकार को लगता था कि अस्थानिय रिती रिवाजों, बेवारों, मुल्य मानताओं और धार्मिक विचारों से किसी भी तरह की छेड़ चड़ देशी लोगों को भड़का सकती है चित्र छे, स्कॉटलेंड के इसाई परचारक विलियम केरे, जिसने सिरामपूर मिशन के स्थापना में मदद की अस्थानिय पाठ्शालाओं का क्या हुआ? क्या आपको कुछ अंदाजा है कि अंग्रेजों से पहले यहां बच्चों को किस तरह पढ़ाई जाता था? विलियम एडम की रिपोर्ट 1830 के दशक में स्कॉटलेंड से आये इसाई परचारक विलियम एडम ने बंगाल और बिहार के जिलों का दोरा किया कंपनी ने उन्हें देशी स्कूलों में शिक्षा की प्रगती पर रिपोर्ट तियार करने का जिम्मा सौपा था एडम ने जो रिपोर्ट तियार की वह दिल्चस्प थी एडम ने पाया कि बंगाल और बिहार में एक लाग से ज़्यादा पाटशालाएं है ये बहुत छोटे-छोटे केंडर थे जिन में आम तोर पर बीस से ज़्यादा विद्यार्थी नहीं होते थे फिर भी इन पाटशालाओं में पटने वाले बच्चों की कुल संख्यां काफी बड़ी यानी बीस लाग से भी ज़्यादा थी ये पाटशालाएं संपन लोगों या अस्थानिय समुदाय द्वारा चलाई जा रहे थी कई पाटशालाएं स्वयम गुरु द्वारा ही प्रारंब की गई थी शिक्षा का तरीका काफी लचीला था आज आप जिन चीजों की अस्कूलों से उमीद करते हैं उन में से कुछ चीजें उस समय की पाटशालाओं में भी मौजूद थी बच्चों की फीस निश्चित नहीं थी, छपी हुई किताबे नहीं होती थी, पाटशाला की इमारत अलग से नहीं बनाई जाती थी, बेंच और कुर्सियां नहीं होती थी, ब्लैक बोर्ड नहीं होते थे, अलग से कक्षाएं लेने, बच्चों की हाजरी लेने का कोई इंत नहीं होता था। सालाना इंतिहान और नियमित समय शारनी जैसी कोई विवस्था नहीं थी। कुछ पाट सालें बर्गत की छाओं में ही चलती थी तो कई गाओं की किसी दुकान या मंदिर के कोने में या गुरू के घर पर ही बच्चों को पढ़ाय जाता था। बच्चों के फीज उनके माबाब की आमदनी से तै होती थी, अमीरों को जादा और गरीबों को कम फीज देनी पढ़ती थी। शिक्षा मौकिक होती थी और क्या पढ़ाना है यह बात विद्यार्थों की जरूरतों को देखते हुए गुरू ही तै करते थे। विद्यार्थियों को अलग कक्षाओं में नहीं बिठाई जाता था, सभी एक जगह एक साथ बैठते थे। अलग-अलग अस्तर के विद्यार्थियों के साथ गुरू अलग से बात कर लेते थे। अडम ने पाया कि यह लचिली प्रनाली अस्थानी अवशकताओं के लिए काफी अनुकूल है। उधारन के लिए फसलों की कटाई के समय कक्षाओं बंद हो जाती थी क्योंकि उस समय गाओं के बच्चे प्राया खेतों में काम करने चले जाते थे। कटाई और अनाज निकल जाने के बाद पाटशाला दोबारा सुरू हो जाती थी। इसका परिणाम यह था कि साधारन कास्तकारों के बच्चे भी पढ़ाई करते थे। कंपनी का मानना था कि इसके लिए मौजुदा व्यवस्था के भीतर ही बदलाव किये जा सकते हैं। कंपनी एक नई दिन चरिया नए नियमों और नियमित निरिक्षनों के जरिये पाटशालाओं को और व्यवस्थित करना चाहती थी। इसके लिए क्या किया जा सकता था? कंपनी ने क्या कदम उठाए? सबसे पहले तो कंपनी ने बहुत सारे पंडितों को सरकारी नौकरी पर रख लिया। इन में से परतेक पंडित को चार-पांच असकूलों की देखरेक का जिम्मा सौपा जाता था। पंडितों का काम पाटशालाओं का दोरा करना और वहां अध्यापन की सित्यों में सुधार लाना था। परतेक गुरू को निर्देश दिया गया कि वे समय समय पर अपने असकूल के बारे में रिपोर्ट भेजें और कक्षाओं को नियमित समय सारनी के अनुसार पढ़ाएं। अब अध्यापन पाथे पुस्तों को पर आधारित होगा और विद्यार्थियों की प्रगती को मापने के लिए वार्षिक परिक्षाओं की रूप रेखा तयार की जाने लगी। विद्यार्थियों से कहा गया कि वे नियमित रुप से शुल्क दें, नियमित रुप से कक्षा में आएं, तैसीट पर बैठें और अनुशासन के नियमों का पालन करें नए नियमों पर चलने वाली पाठशालाओं को सरकारी अनुदान मिलने लगे, जो पाठशालाएं नई विवस्ता के भीतर काम करने को तयार नहीं थी, उन्हें कोई सरकारी सहायता नहीं दी जाती थी, जिन गुरुओं ने सरकारी निर्देशों का पालन करने के बजाए अप नए नियमों और दिन्चरिया का एक और भी नतीजा हुआ, पहले वाली विवस्ता में गरीब किसानों के बच्चे भी पाठशालाओं में जा सकते थे क्योंकि शालाओं की समय शारनी काफी लचीली होती थी, नई विवस्ता के अनुशासन की मांग थी कि बच्चे नियमित अब कटाई के मौसम भी बच्चों का सकूल में आना जरूरी था, जबकि उस समय गरीब घरों के बच्चे खेतों में काम करने जाया करते थे, अगर कोई बच्चा सकूल नहीं आ पाता था, तो इसे अनुशासन हींता माना जाता था, यानि बच्चा पढ़ना लिखना ही न अब बताएं कि सरकार दोरा नियंत्रित पाटशालाओं पर आपकी क्या राय होगी, दूसरा, क्या आपको मालूम है कि प्रात्मिक अस्कूलों में दाखिला लेने वाले बच्चों में से लगभग 50 परतिशत बच्चे 13 से 14 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते अस्कू अरविंदो घोष ने 15 जनवरी 1908 को बॉंबे मुंबई में अपने एक संभाशन में राष्टे शिक्षा पर बोलते हुए कहा कि इसका लक्ष शात्रों में राष्टेता का भाव जागरित करना है इसके लिए अपने पुरवजों के सासिक कारियों पर गहराई से चिंतन करन अवश्यक होगा शिक्षा को मातरी भाशा में होना चाहिए ताकि यह अधिक सधिक लोगों तक पहुंच सके अरविंदो ने इस बात पर भी बल दिया कि यदपी शात्रों को अपने मूल के साथ जुड़े रहना चाहिए फिर भी उनको आधुनिक वैज्यानिक आविशकार तथा लोकप्रिय शासन व्योस्था के संदर्व में पश्चमी देशों के अनुभो का भी भरपूर लाग उठाना चाहिए इसके अतरिक्त शात्रों को कोई हस्त कलाभी सीखनी चाहिए ताकि वे अस्कूल छोड़ने पर यथा संभव रोजगार पा सकें राष्ट्रिय शिक्षा की कारे सुची केवल अंग्रेज अपसर ही भारत में शिक्षा के बारे में ही नहीं सोच रहे थे उनिस्वी सदी की सुरुआत से ही भारत के विभिन भागों के बहुत सारे विचारक शिक्षा के ब्यापक प्रसार की जरुद पर जोर देने लगे थ था कि पश्चमी शिक्षा भारत का आधोनिकी करन कर सकती है। उन्होंने अंग्रेजों से आवान किया कि वे नए स्कूल, कालेज और विश्वे द्यालेक खोलें तथा शिक्षा पर ज्यादा पैसा खर्च करें। इस दिशा में हुए कुछ प्रयासों के बारे में आप अध्याय नौ में पढ़ेंगे। परंतो बहुत सारे भारतिये पश्चमी शिक्षा के विरुद्ध थे। महात्मा गांधी और रविद्ना टैगोर इसी तरह के लोगों में से थे। आए देखें कि उनका क्या कहना अंग्रेजी शिक्षा ने हमें गुलाम बना दिया है। महात्मा गांधी का कहना था कि अपनेवेशिक शिक्षा ने भारतियों के मस्तिस्क में हीनता का बोध पैदा कर दिया है। इसके प्रभाव में आकर यहां के लोग पश्चमी शभिता को स्रिष्टतर मानने लगे हैं और अपनी संस्कृति के प्रती उनका गौरव भाव नस्ट हो गया है। महात्मा गांधी ने कहा है कि इस शिक्षा में विश्व भरा है या पापूर्ण है। इसने भारतियों को दास बना दिया है। इसने लोगों पर प्रभाव डाला हैं। उनके मताबिक पश्चिम से अ भारतियों के भीतर प्रतिष्ठा और स्वभिमान का भाव पुनट जिवित करे। राश्चिय आंदोलन के दोरान उन्होंने विद्यारतियों से आवहन किया कि वे शिक्षर संसानों को छोड़ दें। और अंग्रेजों को बताएं कि अब वे गुलाम बने रहने के लिए त समाजिक परिवेश से काट दिया है और उन्हें अपनी ही भूमी पर अजनवी बना दिया है। उनकी राय में विदेशी भासा बोलने वाले अस्थानी संस्कृति से घिरना करने वाले अंग्रेजी शिक्षित भारतिये अपनी जंता से जुड़ने के तौर तरीके भूल महात्मा गांधी का कहना था कि पश्चमी शिक्षा मौखिक ज्यान की बजाए किवल पढ़ने और लिखने पर केंद्रित है। उसमें पाठी पुस्तों को पर तो जोर दिया रहता है लेकिन जीवन अनुभवों और विवारिक ज्यान की उपेक्षा की जाती है। गांधी का हाथ से काम करना पड़ता है। हुनर सीखने पड़ते हैं और यहां जानना पड़ता है कि विविन चीजें किस तरह काम करती है। इससे उनका मस्तिष्क और समझने की शमता दोनों विक्सित होंगे। महात्मा गांधी ने लिखा था, शिक्षा से मेरा मतलब इस बात से है कि बालक और मनुश्य के देह, मस्तिष्क और भावना के स्रेश्टत्वों को सामने लाया जाए। साक्षर्ता न तो शिक्षा का अंत है और नहीं इसके सुरुवात, यह तो केवल एक साधन है जिसके ज सबसे पहले उन्हें कोई उप्योगी हस्त कौशल सिखाऊंगा और उन्हें सुरु से ही कुछ रचने पैदा करने के लिए तियार करूंगा। मेरा मानना है कि दिमाग और आत्मा का सर्वोच्च वेकास इस तरह के सिक्षा में ही संभव है। प्रतेक हस्त कौशल आज की तर प्लाक्टिड वाक्स ओप महात्मा गांधी, खंड बहत्तर, पिस्ट उन्यासी। जैसे जैसे राष्टी भावना कया प्रसार हुआ, कई दूसरे विचारक भी एक ऐसी राष्टी शिक्षा प्रनाली के बारे में सोचने लगे, जो अंग्रेजों द्वारा अस्थापित की गई, व्यवस्था से आमूल तोर पर भिन हो। चित्र ग्यारा सांती निकेतन में एक कच्छा चल रही है, 1930 का दशक, आस पास का महौल देखिए, चारो तरफ पेड और खुली जगह है। टैगोर का शांती निकेतन, आप में से बहुत सारे दोस्तों ने शांती निकेतन के बारे में सुना होगा, क्या आप जानते हैं कि इसकी अस्थापना किसनी और क्यों की थी। रविद्ना टैगोर निया संस्था 1901 में सुरू की थी, टैगोर जब बच्चे थे तो स्कूल जाने से बहुत चिड़ते थे, वहां उनका दम घुटता था, उन्हें स्कूल का महौ दमनकारी लगता था, टैगोर को ऐसे लगता था मनो अस्कूल कोई जेल हो, क्योंकि वहां बच्चे मन चाहा कभी नहीं कर पाते थे, जब दूसरे बच्चे शिक्षक को सुन रहे होते थे, टैगोर का दिमाग कहीं और भटक रहा होता था, कलकत्ता के अपने अस्कूल जहाँ वे मुक्त और रचना शील हों, जहाँ वे अपने विचारों और अकांचाओं को समझ सकें, टैगोर को लगता था कि बच्चपन का समय अपने आप सीखने का समय होना चाहिए, वह अंग्रेजो द्वारा स्थापित की गई, शिक्षा व्यवस्था के कड़े और बच्चे की रचना शीलता चकित होने के उसके सोहविक गुन को मार देते हैं, टैगोर का मानना था कि स्रिजनात्मक शिक्षा को केवल प्राकृतिक परिवेश में ही प्रोसाहित किया जा सकता है, इसलिए उन्होंने कलकत्ता से 100 किलोमेटर दूर एक ग्रामीन परिवेश मे अपना स्कूल खोलने का फैसला किया, का फैसला लिया, उन्हें यह जगा निर्मल शांती से भरी शांती निकेतन दिखाई दी, जहां प्रकृती के साथ जीते हुए बच्चे अपनी सुभाविक स्रिजनात्मक मेधा को और विक्सित कर सकते थे, बहुत सारे मामलों में पश्मी सभिता और मशीनों वप्रादवगिकी की उपासना के कटर आलोचक थे, टैगोर आधुनिक पश्मी सभिता और भारतिय परंपरा के स्रिष्ट तत्मों का समिसरन चाहते थे, उन्होंने शांती निकेतन में कला, संगीत और नित्य के साथ साथ विज्यान और कारे में सोचने लगे थे कि एक राष्ट्रिय शिक्षा प्रणाली की रूप रेखा क्या होनी चाहिए, कुछ लोग अंग्रेजो द्वारा स्थापीत की गए विवस्था में परिवर्तन चाहते थे, उनका मानना था कि इसी विवस्था को इस तरफ हैलाया जाए कि उसमें कि उसमें जादा से जादा लोगों को पटने के मौके मिले, इसके विपरीद बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो एक वैकल्पिक विवस्था चाहते थे, ताकि लोगों को सच्चे अर्थों में राष्ट्रिय संस्कृति के शिक्षा दी जा सके, कौन तय करे कि सच्चे सुतंत्रता के बाद भी जारी रही, चित्र बारा कोयंबटूर के एक परचारक स्कूल में खेल रहे बच्चे, बीस्वी सदी का प्रारंब, उनिस्वी सदी के मध्य तक इसाई परचारक और भारतिय सुधारवादी संगठन लड़कियों के लिए स्कूल खोलने लगे थे, अन्यत्र, सब भी करने के लिए शिक्षा, 1870 में शिक्षा अधिनियम लागू होने तक आम तोर पर पूरी आबादी के लिए ब्यापक शिक्षा ब्यवस्था नहीं थी, बाल मजदूरी बहुत बड़े पैमाने पर थी, इसलिए गरीब अपने बच्चों को अस्कूल नहीं स्थापित किये गए थे, शिक्षा अधिनियम लागू होने के बाद सरकार ने नए नए स्कूल खोलने सुरू किये और अनिवार शिक्षा का प्राधान किया गया, टॉमस अर्नाल्ड इस दौर के सबसे महतपूर्ण शक्षनिक विचारकों में से एक थे, वह रगवी नामक प्राइवेट स्कूल के मुख्य ध्यापक थी, माधिमेक स्कूल की पार्ठी चरिया में 2000 साल पुरानी ग्रीक और रोमन शास्त्रे कृतियों के विस्तृत अध्यन की हिमायत करते उनने कहा था, मुझे हमेशा इसा प्रतीत हुआ कि हमारे अंग्रेजी स्कूलों में जो अध अधियास और कुछ साल पहले ये हजारों साल पहले के विचारों को पढ़ते रहते हैं, आर्नल्ड का मानना था कि शास्त्रे कृतियों के अध्यन से दिमाग अनुशासित होता है, वास्तों में उस काल के ज़्यातर शिक्षाविदों की मानिता थी कि इस तरह के अनुशासन बहुत जरूरी हैं क्योंकि बच्चे सोहाविक रूप से असभ्य होते हैं और उन्हें नियंत्रित करना आवश्यक है, सभ्य वयस्क के रूप में विक्सित होने के लिए उन्हें मालूम होना चाहिए कि समाज में सही और गलत क्या है, आरोचित और अनुचित आचरन क्या हो तथा उपनिवेशों में देशी जनता के शिक्षा से सम्मधित सोच को किस तरह प्रभावित किया होगा। आए कल्पना करें। कल्पना कीजिए कि अंग्रेजी शिक्षा पर महात्मा गांधी और मैकाले के बीट चर्चा चल रही है। और अब ध्यान से चर्चा सुन रहे हैं। आप एक पन्य में लिखें कि दोनों क्या कह रहे हैं। रहे हैं पर महात्तुश्ट में लिपत्या रहे हैं।